हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the divine tarot में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब हैप्पी होंगे, पॉजिटिव फील कर रहे होंगे, पॉजिटिव सोच रहे होंगे। सो अभी भी मेरा गला थोड़ा सा डाउन है, सर्दी अभी थोड़ी सी है, तो हो सकता है आवाज़ में थोड़ा सा आप लोगों को लग सकता है कि आवाज़ क्यों बदली बदली से है। तो सर्दी ज़ुकाम में होता है मेरे दोस्त, 2-3 दिन और मुझे लगता है ऐसा चलेगा। थोड़ा बहुत बेटर हूँ पहले से, एटलीस्ट वीकनेस है थोड़ी बहुत, और मैं ठीक हो चुकी हूँ। और thank you for all the love and concern and care जो आप लोग सबने मुझे दी, इतनी सारी प्यारी प्यारी ब्लेसिंग्स भेजी, इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स भेजे, सो मुझे बहुत अच्छा लगा। Thank you so much. So आज जो है हम लोग करने वाले हैं आप लोगों के लिए रीडिंग, जिसका टॉपिक है कि क्या आप दोनों एक हो पाएंगे। ये आप दोनों आपके पार्टनर और आप हैं, ठीक है। बेसिकली हम इसमें पूरा ओवरऑल जो है जितनी डीप एनालिसिस कर सकते हैं करने की पूरी कोशिश करेंगे। अच्छा, एक और चीज़ मैं आप लोगों से शेयर करना चाह रही हूँ। मैं बहुत लोगों को ऑब्जर्व कर रही हूँ, मैंने अपने एनालिटिक्स में चेक किया कि बहुत लोग क्या कर रहे हैं, व्यूज़ जो है चेक कर रहे हैं, वीडियोज़ देख रहे हैं, बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे, जबकि वो लोग रेगुलर हैं मेरे वीडियोज़ पे। तो मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोग सब्सक्राइब कर ले तो आप लोगों के लिए ज़्यादा बेनिफिट है। कारण क्योंकि अब से कैसा होगा ना कि लाइव वही लोग अटेंड कर पाएंगे जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है। नोटिफिकेशन भी उन्हीं को जाएगा और लाइव अटेंड करने का मतलब ये होगा जिन भी लोगों ने सब्सक्राइब किया है सिर्फ वही मुझसे सवाल कर पाएंगे। ये ऑप्शन मैं ऑलरेडी अभी यूट्यूब पे पूरा कन्वर्ट कर चुकी हूँ, जिसके कारण जो है जितने लोग सब्सक्राइब कर चुके हैं सिर्फ वही मुझसे सवाल कर पाएंगे। सो अगर आप लोग ये लाइव सेशंस को एंजॉय करना चाहते हो और इवन आगे की वीडियोस को भी देखना चाहते हो, एंजॉय करना चाहते हो, अपने आप के लिए लाइक एक डायरेक्शन चाहते हो कि आप लोग की लाइफ में क्या चल रहा है क्या नहीं, ये सारी चीज़ों को आप जानना चाहते हो, तो सब्सक्राइब ज़रूर किया करो इस चैनल को। बाकी ये आपकी मर्ज़ी है, क्योंकि मैं काफ़ी लोगों को काफ़ी टाइम से ऑब्जर्व कर रही हूँ कि व्यूज़ आ रहे हैं हर एक वीडियो में, बट कहीं ना कहीं सब्सक्राइब नहीं हो रहा है। और जिन लोगों ने ऑलरेडी सब्सक्राइब किया है उन्हें मैं तहे दिल से thank you बोल रही हूँ। हम अब एक फैमिली बन चुके हैं और इस फैमिली में अब मुझे बहुत ज़्यादा लाइक बहुत सारी चीज़ें शेयर करना अच्छा लगता है। अब एक तरीके से एक कनेक्शन और एक बॉन्ड क्रिएट हो चुका है, जिसमें मेरे को ऐसा लगता है कि मैं अपने अंदर जितना भी नॉलेज है या जो भी चीज़ें हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करूँ, ठीक है। So thank you so much मेरे साथ बने रहने के लिए और इतना लंबा सफ़र तय करने के लिए। आगे और लंबा सफ़र है, हम साथ रहें, यही मेरी इच्छा है, ठीक है। दूसरा भी चैनल है, उसे भी ढेर सारा प्यार दें इसी तरह जिस तरह इस चैनल को दे रहे हैं। दूसरे चैनल पर भी मैं बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस पोस्ट कर रही हूँ, ठीक है। और स्पेसिफिक राशि के अनुसार इस चैनल और उस चैनल दोनों पे ही पोस्ट करती रहूँगी, तो दोनों को एंजॉय करने के लिए आप दोनों चैनल को सब्सक्राइब करें।
इंस्टाग्राम पे मेरे छोटे छोटे स्मॉल सेक्शन, जो लोग बिजी रहते हैं और उन लोगों को बहुत शॉर्ट वीडियोस चाहिए कि pick a card जल्दी देखनी है, तो उनको इंस्टाग्राम पे एंजॉय करने में बहुत मज़ा आएगा। इंस्टाग्राम का भी लिंक मैंने डाल दिया है। कुछ लोग जानना चाहते हैं कि मैंने बुक्स कहाँ से लाइक पढ़ी हैं, ट्विन फ्लेम्स, कार्मिक, सोलमेट्स, तो सारी बुक्स की लिंक्स मैंने डाल दी हैं ऑलरेडी, ठीक है। ये इनमें से कोई भी चीज़ मैंने प्रचार के लिए नहीं बोली, जो चीज़ आप लोगों को रिक्वायर्ड है सिर्फ वही चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी। मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सभी चीज़ों की लिंक मिल जाएगी, चाहे वो क्रिस्टल हो, चाहे वो मेरा ब्रेसलेट हो जो मैं पहनती रहती हूँ हमेशा, वो गुम हो गया, अगर आप लोगों को याद हो तो मैंने बताया था मेरा ब्रेसलेट गुम हो गया है, किसी कारणवश मैंने उसे कहीं घुमा दिया है, नया मंगाया है, आने में टाइम लगेगा। क्रिस्टल्स और जो भी शेल्स या इवन tarot डेक्स जो यूज़ करती हूँ वो सबकी लिंक्स मैंने डाल दिए, तो आप लोग वहाँ पे वो लिंक को क्लिक करके बाय कर सकते हैं जो भी चीज़ें, ठीक है। और वेबसाइट भी बहुत जल्दी लॉन्च हो रही है, उस पर हम tarot जो है फ्री रीडिंग्स देख पाएंगे डेली बेसिस पे। फ्री रीडिंग्स जैसे कि आप लोगों को लाइव में कभी कभी सवालों के जवाब नहीं मिल सकते, तो आपको वो वेबसाइट पर आसानी से सवालों के जवाब मिल पाएंगे। सो वो वेबसाइट भी बहुत जल्दी मैं आप लोगों के साथ उसकी लिंक भी बहुत जल्दी शेयर करने वाली हूँ, ठीक है। सो चलिए शुरू करते हैं। आज की रीडिंग मैंने pick a card reading रखी है, काफ़ी दिनों के बाद ये रीडिंग मैं करने जा रही हूँ pick a card बेसिस पे। और यहाँ पर मैंने दो क्रिस्टल्स रखे हैं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, इसे पिरामिड भी कहते हैं, पिरामिड क्रिस्टल्स कहते हैं। आप देख सकते हो कलर कितना ब्यूटीफुल है, एक लेवेंडर कलर है और एक ब्लू कलर है। Let me just focus this, एक मिनट, देख सकते हैं ये लेवेंडर है और ये ब्लू है। आप लोगों को दोनों में से एक का चुनाव करना है, ठीक है। ब्लू, लेवेंडर, ये पाइल 1 होगा और ये पाइल 2 होगा, ओके। आप इसे अच्छे से ऑब्जर्व कर लें, चाहे तो पॉज कर लें, मैं इसे ऐसे एक एक करके आपको दिखा देती हूँ। ब्लू कलर का पिरामिड जो है बहुत सारी चीज़ों के लिए यूज़फुल होता है, ठीक है। अब मैं ये नहीं कहूँगी कि इसे बाय करो घर में रखो, वो अब हम रेमेडीज़ नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। सो बेसिकली इसे इस चीज़ों को गाइडेंस दूंगी कि स्पेशली ब्लू कलर आज की डेट में बहुत लकी माना जाता है, बहुत ज़्यादा। अगर आपको कोई भी काम जो है बन नहीं रहा है, मान के चले कि किसी चीज़ में आप बैठे हैं काम करने, वो काम अटक रहे हैं, तो कहते हैं कि ब्लू कलर का कपड़ा या ब्लू कलर के कपड़े पहनने से या रंग पहनने से आपका काम बन जाता है। सो ब्लू कलर ऑलमोस्ट काफ़ी लोगों के लिए लकी होता है, ठीक है। ब्लू कलर में काफ़ी ज़्यादा लाइक बोलते हैं ना, ऐसी तरीके की लाइक वाइब्स हैं, एनर्जीज़ हैं जो आपके अंदर पॉजिटिविटी लाते हैं। तो ये ब्लू पिरामिड क्रिस्टल है आप लोगों के सामने, पाइल नंबर 1। अब पाइल नंबर 2 की तरफ देखते हैं। पाइल नंबर 2 लेवेंडर कलर, ये फूलों की पंखुड़ियों को जस्टिफाई करता है। फूलों की पंखुड़ियाँ जैसे लक्ष्मी माँ के इधर होती हैं, माता रानी को बहुत ज़्यादा पसंद है। इवन कहते हैं कि ये फेमिनाइन एनर्जीज़ को जस्टिफाई करता है, फेमिनाइन एनर्जीज़, और काफ़ी हद तक यूनिवर्स का भी फेवरेट कलर होता है। सो बेसिकली दोनों ही कलर अपनी अपनी जगह बहुत ही बेहतरीन बोलते हैं ना प्लेस पे है, इसलिए दोनों कलर को मैंने स्पेशली आप लोगों के सामने रखा है। आप चाहें तो पॉज करके इस पर मेडिटेट कर सकते हैं।
सो चलिए अब जो है मैं आप लोगों के लिए पहले मेडिटेशन शुरू कर रही हूँ, बोल मेडिटेशन। आप लोग चाहे तो इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं, फिर उसके बाद हम लोग रीडिंग शुरू करेंगे। ओके, इस बोल मेडिटेशन में क्या करना है आप लोगों को, आप लोगों को अपने पार्टनर को इस क्षण में, प्रेजेंट मोमेंट में इमेजिन करना है। कोई भी पास्ट मेमोरीज नहीं होंगी, जो आप लोगों का प्रेजेंट मोमेंट है आपको वो याद करना है उनके साथ। प्रेजेंट मोमेंट यानी कि अगर वो आ गए तो वो आपके साथ क्या करेंगे या क्या करेंगी, कैसे बिहेव करेंगी या कैसे स्माइल करेगी, क्या रोमांस होगा या क्या आपकी पिक्चर है, आप उन चीज़ों को प्लान करें और इमेजिन करें। लड़का लड़की कोई भी हो सकते हैं आपके पार्टनर, जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग्स नहीं होती है, ठीक है। सो बोल मेडिटेशन एग्जैक्टली क्या करता है आप लोगों के लिए, वो आप लोगों को हील करता है। कोई भी चक्रा अगर आपके अनएक्टिव रहेंगे तो वो एक्टिव हो जाएंगे। किसी तरीके के लिए अगर आप बहुत समय से स्टक फील कर रहे हैं, एनजाइटी या स्ट्रेस फील कर रहे हैं, तो वो एनजाइटी रिलीज़ हो जाती है। कभी कभी ये आप लोगों का मैनिफेस्टेशन पूरा करने के लिए भी बोल जो मेडिटेशन है वो यूज़फुल हो जाता है। यानी कि आप जो इमेजिनेशन क्रिएट करते हो अपने पार्टनर के साथ, पर्सन पर्सन के साथ, यानी कि लड़का लड़की जो भी है उनके साथ जब आप कोई इमेजिनेशन क्रिएट करते हो इस दौरान, बोल मेडिटेशन के दौरान, तो कहते हैं कि यूनिवर्स उसको बहुत आसानी से सुन पाता है और उसको बहुत क्लियरली देख पाता है, ठीक है। सो बेसिकली जब ये मेडिटेशन मैं आप लोगों के लिए करती हूँ तो इसका एकमात्र पॉइंट ये होता है कि एक तो मैं आप लोगों को हील करने की कोशिश करती हूँ ताकि आपके एनजाइटी और स्ट्रेस जो है उस पर रिलीव हो जाए, और दूसरी कोशिश ये रहती है कि आपके मन की मैनिफेस्टेशंस जो है वो वर्क करना शुरू हो जाए, जो चीज़ें अभी तक स्टक हैं वो चीज़ें आप लोगों के लिए बैलेंस होना शुरू हो जाए, स्टेबिलिटी मिल सके आपकी ज़िंदगी में।
ये बहुत सारी चीज़ों के काम आता है। इवन आपकी हेल्थ और फिटनेस में भी आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। मेटाबॉलिज्म बहुत तेज़ हो जाता है। अगर किसी तरीके की बीमारियों से आप बहुत समय से जूझ रहे हो तो ये आपको बहुत ज़्यादा हील करने की कोशिश करता है, ठीक है। सो कहीं ना कहीं मैं कोशिश करती हूँ कि वीडियो के स्टार्ट में हम लोग इन चीज़ों को करें ताकि आप लोगों को एक एनर्जी, लाइक पॉजिटिव एनर्जी मिले और उस एनर्जी के साथ आप इस रीडिंग को अपने आप से कनेक्ट कर सको। आपके पर्सन की एनर्जीज़ को कैच करने की पूरी कोशिश रहती है, पर ध्यान रखिएगा रीडिंग जनरल होती है, ज़रूरी नहीं कि सब पे रिजोनेट करे, पर मोस्ट ऑफ the time कर ज़रूर जाती है, ठीक है। और एक और चीज़ बता दूं, ये रीडिंग timeless है, जब भी आप देख रहे हैं ये आप लोगों के लिए एप्लीकेबल होगी, ठीक है। सो चलिए लेके प्रभु का नाम शुरू करते हैं हम अपने पाइल नंबर 1 ब्लू क्रिस्टल, ये ब्लू पिरामिड क्रिस्टल, ठीक है। अब हम लोगों का टॉपिक यही है कि आप दोनों क्या एक हो पाएंगे। ध्यान रखिएगा इस बात का कि लड़का लड़की दोनों के लिए ये रीडिंग बनाई गई है। आपके पार्टनर कोई भी हो सकते हैं, लड़का भी हो सकते हैं, लड़की भी हो सकते हैं। तो थी या था इंपॉर्टेंट नहीं होना चाहिए, आप लोग अच्छे से जानते हैं मैं थी बोल रही हूँ या था, आपके पार्टनर्स का जेंडर्स आप बहुत अच्छे से जानते हैं ना। सो यूनिवर्स मुझे बताएं कि जो मेरे व्यूवर्स ये रीडिंग देख रहे हैं, क्या वो अपने पार्टनर के साथ एक हो पाएंगे? क्या उनका रीयूनियन होगा? क्या वो दोनों एक होंगे? क्या इस जन्म में उनका एक होना लिखा है? उनकी कहानी में क्या होगा, उनकी ज़िंदगी में क्या होगा, उनकी लव लाइफ में क्या होगा, मुझे पूरी एनर्जीज दें। Ace of Swords, Five of Swords. Okay, मैं जस्ट देखा कि कैमरा थोड़ा सा ब्लर हो गया, अब ठीक है, I hope अब आपको दिखेगा। Death, Six of Pentacles, pyramid ऊपर रख देती हूँ, Six of Cups, the Moon, the High Priestess, Ten of Swords, Seven of Wands, the Lady, bottom of the deck, Strength. So सबसे पहले मैं बता दूं जिनसे आप डील कर रहे हो, मुझे वो काफ़ी स्ट्रांगली आपके ट्विन फ्लेम दिखाई दे रहे हैं। ट्विन फ्लेम एनर्जी बहुत स्ट्रांगली दिख रही है एंड ट्विन फ्लेम एनर्जीज जहाँ पर ऑब्जर्व की जाए वहाँ पर थर्ड पार्टी तो डेफिनेटली नज़र आ ही जाती है। बट यहाँ पर हम थर्ड पार्टी के बारे में ना बात कर कर हम इस चीज़ पे फोकस करेंगे कि आपके रिलेशनशिप में एग्जैक्टली क्या चल रहा है। एज ऑफ now मैं ये देख पा रही हूँ कि आप जिनसे डील कर रहे हैं वो लिब्रा, एक्वेरियस, gemini हो सकते हैं, क्योंकि बहुत ही तीखा और बहुत ही तेज़ तरार स्वभाव दिख रहा है, जो बहुत ही ब्लंट और प्रैक्टिकल सोच रखते हैं, जिनका माइंडसेट बहुत ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, जो बोलते हैं और गट्सी हैं, लाइक होते हैं ना बहुत ज़्यादा लाइक गट्स वाले इंसान हैं, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल बोलते हैं, बहुत ही रोमांटिक और लविंग और केयरिंग भी हैं। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। उसके अलावा आपकी जो साइंस दिख रही है वो कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस। स्कॉर्पियो की एनर्जी मुझे स्ट्रांगली दिख रही है और वर्गो की एनर्जी भी मुझे बहुत ज़्यादा दिख रही है। कुछ लोगों के लिए टॉरस की एनर्जी दिख रही है, ठीक है। सो इनमें से कोई साइन आपकी या आपके पर्सन की हो सकती है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि प्रेजेंट सिचुएशन में जहाँ पे फोकस की जाए डेफिनेटली आपके पर्सन आपको इस वक्त सबोटाज करके बैठे हैं या किसी तरीके का आर्ग्यूमेंट मुझे दिखाई दे रहा है आप दोनों की सिचुएशन में। कोई ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है जिसमें आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा या तो आर्ग्यूमेंट शुरू हो चुके हैं, आप दोनों एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे, या आपके पर्सन जो है आपको सबोटाज यानी कि कट ऑफ कर चुके हैं अपनी ज़िंदगी से। कट ऑफ करने का ज़्यादा हद तक मुझे ऐसे दिखाई दे रहा है कि क्लियर कम्युनिकेशन ज़्यादा आप लोगों को रिसीव नहीं हुआ, यानी कि कुछ बोला ज़रूर है उन लोगों ने आपकी ज़िंदगी से जाने से पहले आपकी लाइफ से, लेकिन अभी तक वो चीज़ें आपके लिए मतलब समझ से परे है, कोई चीज़ें क्लियर नहीं हुई। मतलब मान के चले उन्होंने उदाहरण के तौर पे ये कहा कि मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता, मैं इस वक्त अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी तकलीफ़ों को देख रहा हूँ और मुझे नहीं समझ में आ रहा कि हम दोनों कैसे आगे बढ़ेंगे, और डायरेक्ट आपको ब्लॉक कर दिया और गोस्ट कर दिया। और ये आप नहीं जानते कि उन्होंने अचानक क्यों बोला। और कुछ लोगों के लिए ऐसा है कि सडनली इन्होंने जो है कल तक जिसका मतलब बोलते हैं ना जितना आपके साथ साथ निभा रहे थे, सडनली इन्होंने आपको ही कट ऑफ करके लाइक दूसरी जगह खुद को डिस्ट्रैक्ट कर दिया। Because यहाँ पे आप ये एनर्जीज को ऑब्जर्व कर सकते हैं, यहाँ इनके हाथ में तलवार है और ये सबोटाज के मूवमेंट में है, जिसका मतलब ये है कि आपको देख नहीं रहे, आप थक हार कर परेशान होकर गिव अप कर रहे हो। आपके रिलेशनशिप में आपको लग रहा है कि आपने क्या किया, आपसे क्या गलती हुई, आपको कुछ भी नहीं पता कि आपसे आखिर ऐसा कौन सा काम हो गया जिसके कारण ये रिलेशनशिप में इतना गैप आ गया या इन्होंने आपको छोड़ दिया। बट यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है ये सब कुछ करके ये जो है इस वक्त ये करंट पोजीशन में मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है इस वक्त भी थोड़े से ईगो में है, इस वक्त भी इनको लग रहा है कि इन्होंने जो किया वो सही किया, क्योंकि तलवार पे पैर रख के इनको ये लगता है कि ये डिबेट जीत गई, ये आर्ग्यूमेंट जीत गई, आपके ऊपर जो इनको करना था वो सही था। कहीं ना कहीं खुद को अभी सही मानते हुए दिखाई दे रहे हैं। कहीं ना कहीं पास्ट में मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप दोनों के बीच में, एक सेकेंड ना, मुझे जस्ट रियलाइज हुआ कि शायद विंडो खुली है, नहीं तो आवाज़ आएगी। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि इससे पहले आप दोनों के बीच में कम्युनिकेशन काफ़ी स्ट्रांग था, इस रिलेशनशिप में बहुत ही स्ट्रांग एक बॉन्ड था जो कोई भी तोड़ नहीं सकता था। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके रिलेशनशिप में आपके पर्सन या पर्सन ही जो भी आपके साथ इन्वॉल्व थे वो इतना डेडिकेशन दिखाते थे कि आपको ऐसा लगता था कि बस दुनिया आपकी मुट्ठी में है, आप कुछ भी पा सकते हो, कुछ भी जीत सकते हो, आपके लिए नामुमकिन कुछ भी नहीं। आप खुद को बहुत ज़्यादा पावरफुल फील करते थे और आपको लगता था मैं अपने आप में ही सक्षम हूँ और मुझे बोलता है ना कि मेरी ज़िंदगी में कोई भी चीज़ की कमी नहीं है। आपकी ज़िंदगी में शायद फाइनेंसेस भी कम रहे हों या आपकी ज़िंदगी में कोई भी दुख क्यों ना हुआ हो, तो भी आप इनके कारण खुद को पावरफुल मानने लगे थे और आपको ये लगा कि ये साथ है तो मेरी दुनिया मेरी मुट्ठी में है और मेरी दुनिया में मेरे से कुछ भी लाइक दूर नहीं जा सकता। बट इनका सडन मूवमेंट जो है ये आपको पूरी तरीके से डिस्टर्ब कर चुका है। लाइक ऐसा लग रहा है कि बोलते ना पैरों तले ज़मीन खिसक गई है अचानक सा, रातों रात आपकी ज़िंदगी में सब कुछ ऐसा लग रहा है कि बदल गया है, सब चीज़ें वैसे नहीं हुई जैसे आप चाहते हो। अनएक्सपेक्टेड मोमेंट्स इनके इतने इतने वियर्ड मोमेंट्स रहे कि आप जो है परेशान हो गए और आपको समझ ही नहीं आया कि इन्होंने ये सब किया क्यों, कारण क्या था और अचानक से इनका मन आपसे क्यों हट गया। मतलब कल तक जो इतना प्यार करते थे वो अचानक से इतना दूर क्यों हो गए कि वो आपको सुनना और समझना तक सही नहीं समझते और अपनी ईगो इतनी ज़्यादा हाईलाइट कर रहे हैं।
कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि करंट सिचुएशन आने वाले समय में इस रिलेशनशिप में मुझे काफ़ी हद तक एंडिंग दिखाई दे रही है। Don't worry, आगे की अभी हम लोगों को सुनना है, बट काफ़ी हद तक रिसेंट में मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है, वेरी रिसेंट नियर फ्यूचर में इस रिलेशनशिप में एंड होगा। सब कुछ खत्म होता हुआ दिख रहा है, सब कुछ बहुत बुरी तरह से ऐसा लग रहा है जैसे कि आप भी गिव अप कर लोगे और ये भी गिव अप करेंगे। इस रिलेशनशिप को आप भी एक तरह से एंड मान लोगे और वो भी एंड मान लेंगे। आप दोनों को ये लगने लगेगा कि बस इस रिलेशनशिप में और कुछ नहीं रखा, अब ये रिलेशनशिप शायद कभी नहीं जुड़ सकता, शायद आपने गलत इंसान पे इन्वेस्ट कर दिया या किसी गलत बोलते ना तरीके से आप कोई गलत रिश्ते में इन्वॉल्व हो गए। अपने आप को बहुत ज़्यादा मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि एक सबक लेकर, लेसन लेकर आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हो। अपने जीवन में आप अपने आप को बहुत ज़्यादा बदलने की एक बोलते हैं ना इंटरेस्ट ले रहे हो कि काश मैं इसको भूल जाऊं, काश मूव ऑन कर लूं, काश इसके पास मुड़कर नहीं देखूं, काश कुछ भी ऐसा हो जाए जिससे मैं इसके बारे में सोचूं भी नहीं। वो वाली एक एनर्जी दिख रही है जहां पर आने वाले समय में आप सब कुछ एंड करते हुए दिख रहे हो। आप अपनी तरफ से, मेरे सामने डेथ का कार्ड है जिसका मतलब सब कुछ एंड होने को है रिसेंट में। बट बहुत जल्द मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि फाइनेंशियल लेवल पर कुछ ऐसा घटित होगा जिसमें ये फाइनेंशियली या तो आपकी हेल्प लेने या आपकी हेल्प देने के लिए आएंगे। अब ये भी हो सकता है कि ये आपको अपना ज़िंदगी का लकी चार्म मानते हैं। ये मानते हैं कि आप जब इनके जीवन में होते हो तो इनको लक बहुत ज़्यादा हासिल हुआ है, हमेशा पैसे की बरकत हुई है, हमेशा इनको लक्ष्मी प्राप्त हुई है, बहुत ज़्यादा इन्होंने ज़िंदगी में बोलते हैं ना बहुत सारी चीज़ें कमाई है। पॉसिबिलिटीज़ है कि इस कारणवश जो है किसी बहाने से ही आपके पास वापस आएंगे, क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा फेलियर फेस करना पड़ जाएगा। और पॉसिबिलिटीज़ ये भी है कि इनको आपसे कोई पैसों की मदद या तो लेनी पड़ेगी या देनी पड़ेगी, जिसके कारणवश ये आपके पास वापस आएंगे। किसी हेल्प के थ्रू, किसी हेल्प के बहाने ये वापस आपकी ज़िंदगी में प्रकट होंगे और इस तरह दिखाएंगे कि जैसे ये अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा निराश और परेशान है और अपसेट है। आपके सामने ये बहुत सारी इस तरह की बातें करेंगे जिससे आपको लगेगा कि ये बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं और ये बहुत ज़्यादा तकलीफ में जूझते हुए दिख रहे हैं। कहीं ना कहीं अपने पेरेंट्स को लेकर भी बहुत ज़्यादा कंसर्न दिखाई दे रहे हैं। तो ये हो सकता है कि आप दोनों के बीच में थर्ड पार्टी या तो पेरेंट्स हैं, इनके पेरेंट्स इन्वॉल्व हैं, या तो हो सकता है कि मैरिज का कोई कंसर्न है, क्योंकि मुझे मैरिज भी दिख रही है यहाँ पर। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी बहुत लोगों के लिए दिख रहा है। पॉसिबिलिटीज़ है रिलीजन, कास्ट या लॉन्ग डिस्टेंस का इशू हुआ है आप दोनों के बीच में, जिसके कारण आपके रिलेशनशिप में बहुत डिफरेंसेस आए हैं। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन चुनाव नहीं कर रहे, पर बहुत जल्द आपकी ज़िंदगी में इनकी एंट्री दोबारा होगी और ये एंट्री बहुत ही हेल्प के रिलेटेड मुझे दिख रही है। किसी तरीके की हेल्प या तो लेंगे या तो देंगे, किसी तरीके की मदद के तरीके से या तो आपके पास आएंगे या आपसे मदद मांगेंगे। इस तरीके से आपके पास इनका ज़िंदगी में वापस आना होगा। उसके बाद इसका रिलेशनशिप, ये रिलेशनशिप दोबारा एक बोलते ना ग्राफ पकड़ेगा, एक ग्रोथ पकड़ेगा और वापस ये रिलेशनशिप कनेक्ट होगा। काफ़ी हद तक मुझे ऐसे दिखाई दे रहा है ये रिलेशनशिप में आप दोनों वापस रिकंसाइल करेंगे। येस, डेफिनेटली रीयूनियन मुझे दिख रहा है, आप दोनों का रिकंसलेशन होगा, लेकिन फिर वही आकर कहानी अटकती हुई दिखाई दे रही है जहाँ पर हम लोग पहले थे।
यानी कि ये कहानी वापस वहाँ जाकर अटकती है जहाँ पर आप दोनों के बीच में, यानी कि थर्ड पार्टी और अपने बीच में ये कोई चुनाव नहीं कर पा रहे हैं। दुविधा की उस घड़ी पर आकर खड़े हैं जहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपको कोई जवाब हासिल नहीं हो रहा है और आप फिर इस बात से परेशान हैं कि आपने ये क्या कर दिया, इन पर भरोसा करना क्या कहीं कोई बेवकूफ़ी तो नहीं थी, या इन्हें दोबारा अपनी ज़िंदगी में लाना कहीं कोई बेवकूफ़ी तो नहीं साबित होगी। कहीं ना कहीं आप मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रार्थनाओं में और काफ़ी ज़्यादा यूनिवर्स को मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हो। आप यूनिवर्स से मैनिफेस्टेशन कर रहे हो, बहुत सारी चीज़ें कर रहे हो, जिससे ये पर्सन आपके पास आते हुए, मतलब मुझे ऐसा दिख रहा है कि आ जाए, बस ये आपकी इच्छा है। लाइक एक बोलते हैं ना कि आप बहुत सारी चीज़ों का ध्यान दे रहे हो, बहुत सारी चीज़ों को कर रहे हो, पॉसिबिलिटीज़ है कि बड़े बड़े पंडित हो या किसी भी चीज़ों में आप घुस जाओगे अचानक से, क्योंकि आपको लगेगा कि अब ये रिलेशनशिप आप ही का है, आपका हक है और ये रिलेशनशिप अब आपके पास ही होना चाहिए। क्योंकि जो लौट कर वापस आया है, मतलब घूम, जो बोलते हैं ना, जिसने यू टर्न लेकर वापस आया है, वो कुछ ना कुछ मुझसे कनेक्टेड है, उसका कोई ना कोई रिश्ता है, इसीलिए वो वापस मेरी ज़िंदगी में आया, तो मतलब ये मेरे लिए लिखा हुआ है। आप यूनिवर्स को इनसे मांगते हुए दिख रहे हो, काफ़ी हद तक मुझे ऐसा दिख रहा है कि यूनिवर्स से मांग रहे हो, डिमांड कर रहे हो कि ये रिलेशनशिप आपको वापस चाहिए, ये आपका हक है, आप ये डिज़र्व करते हो। इस तरीके की चीज़ें मुझे आपकी तरफ से करते हुए, कुछ क्रियाएँ भी करते हुए दिख रहे हो। पॉसिबिलिटीज़ है कि किसी तरीके की रेमेडीज़ या इवन मून रिचुअल्स भी आप बहुत ज़्यादा फॉलो करोगे। कुछ चीज़ों में आप अपनी तरफ से कुछ चीज़ें प्ले करोगे। इवन मुझे ये भी स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटीज़ दिख रही है कि अगर बहुत समय से आपके पर्सन की तरफ कोई ब्लैक मैजिक कर रहा है तो उस ब्लैक मैजिक को तोड़ने की आपकी तरफ से पूरे एफर्ट शुरू हो जाएंगे। आप अपनी तरफ से पूरे एड़ी चोटी का बोलते ना जोर लगा देंगे हर लेवल पे कि इस रिलेशनशिप को अब बाय हुक बाय क्रुक मुझे वापस ठीक करना होगा। ये रिलेशनशिप बार बार मेरे साथ ऐसा नहीं हो सकता कि आएगा टूटेगा आएगा टूटेगा, मैंने पेन सहने का हक नहीं रखा है या ये जिम्मेदारी मेरी नहीं है, मैं ये रिश्ता डिज़र्व करती हूँ या करता हूँ और ये रिलेशनशिप मुझे वापस चाहिए, जिसके लिए आप बहुत ज़्यादा एफर्ट डालेंगे। कहीं ना कहीं एक सर्टन एफर्ट डालने के बाद फाइनली आप गिव अप कर ही देंगे, जहाँ पर आपको लगेगा कि बस अब मुझसे और नहीं हो सकता, ये रिलेशनशिप शायद मेरे लिए बना ही नहीं है, शायद ये रिलेशनशिप में मुझे एंड कर देना ही सही रहेगा, मैं फालतू में इस रिलेशनशिप के लिए इतना कुछ कर रही हूँ, इतना कुछ कर रहा हूँ और मुझे हासिल कुछ नहीं हो रहा है। ये पर्सन बार बार कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं और बार बार आपकी ज़िंदगी से खिलवाड़ होता चला जा रहा है। ट्विन फ्लेम जर्नी मतलब क्या? आप लोगों में से काफ़ी लोग ये जानते नहीं कि ट्विन फ्लेम जर्नी एक तरह से कार्मिक कनेक्शन ही माना जाता है। काफ़ी हद तक इसमें कार्मिक साइकिल इतने ज़्यादा होते हैं कि क्या ही बताएं, बार बार इंसान का जाना आना जाना आना। और आप लोग में से काफ़ी लोग ये बात भी नहीं जानते कि हमारी ज़िंदगी में एक से ज़्यादा ट्विन फ्लेम भी होते हैं, हमारी ज़िंदगी में ट्विन फ्लेम ज़्यादा हो सकते हैं। तो ये कोई मतलब बोलते हैं ना, जो लोग एक्साइटेड हो जाते हैं twin flame journey, twin flame journey, मैं बता देती हूँ ट्विन फ्लेम जर्नी आप लोगों की तब तक पूरी नहीं होती जब तक आप लोग कुछ लेसन्स लर्न नहीं कर लेते, जब तक अपनी ज़िंदगी के अध्याय और सबक आप नहीं सीखते, अपने आप को बदलते नहीं, ट्रांसफॉर्म नहीं होते, तब तक बार बार ज़िंदगी में वही चीज़ें आप लोगों के लिए घटित होती है। कहीं ना कहीं मुझे दिखाई दे रहा है कि काफ़ी स्ट्रांगली आप जो है परेशान हो रहे हैं और उसके बाद गिव अप कर रहे हैं। कहीं ना कहीं दोबारा से मुझे ऐसे दिख रहा है कि अपने आप को लेकर प्रोटेक्टिव हो जाएंगे, आपके अंदर अब बहुत ज़्यादा बदलाव आने वाला है, बहुत ज़्यादा चेंजेस आएंगे, जहाँ पर आप इस तरीके की पर्सनालिटी बन जाएंगे कि अब मेरी ज़िंदगी में कोई भी आकर मुझे हर्ट करने की ताकत नहीं रखता, अब कोई आए तो मैं एक एक को बोलते ना सीधा करके रख दूंगी और बता दूंगी या कि मैं क्या चीज़ हूँ। काफ़ी हद तक आप इतनी पावरफुल एनर्जी में आओगे जहाँ पर आप किसी शेर के मुंह में हाथ डालने के लिए रेडी हो जाओगे। आप गिरे ज़रूर थे, लेकिन कहीं ना कहीं एक बड़ी छलांग मारने के लिए आप गिरे हो। कहीं ना कहीं आपके अंदर वो पावरफुल एनर्जी दिख रही है जहाँ पर आप गिर कर दोबारा से एक बड़े लेवल का जंप मार रहे हो और खुद को साबित कर रहे हो कि ये ज़िंदगी आपके ही हाथ में है, आप इसे अपने हिसाब से चलाओगे। किसी भी इंसान में, बोलते ना, किसी भी माई का लाल में दम नहीं कि आपकी ज़िंदगी को आके आपकी ज़िंदगी को बोलते ना झंझोड़ कर रख दे और आपको हर्ट करे। आप दोबारा उस पोजीशन पे आओगे जहाँ पर आप बोलोगे कि ठीक है बेटा आओ, ब्रिंग it on, मैं चैलेंजेस को फेस करने के लिए तैयार हूँ। आप अपने जीवन में वो फाइनली वो प्राप्त करोगे जहाँ पे आपको होना चाहिए। आप ज़िंदगी में इनके साथ एक स्टेबिलिटी या मैरिज या बेबी एक्सपेक्ट कर रहे हो, या आप चाहते हो कि ये कम से कम एक लॉयल्टी निभाए, और वो सारी चीज़ें आपको प्राप्त होती हुई ज़रूर मिल रही हैं। लेकिन इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा बदलाव से गुजरना पड़ेगा, आपको ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरना पड़ेगा। नहीं गुजरने से क्या होगा ना, जो भी लोग शॉर्टकट ढूंढ रहे हैं उन लोगों के लिए मैं बता दूं, वो ज़िंदगी में क्या होगा ना, ये बार बार गिरेंगे फिर उठेंगे फिर गिरेंगे फिर उठेंगे फिर गिरेंगे फिर उठेंगे। गिरेंगे का मतलब ये होता है आपके पर्सन आएंगे जाएंगे आएंगे जाएंगे, कंफ्यूज रहेंगे। मैं बता दूं, ट्विन फ्लेम जर्नी में सामने वाले पर्सन का भी ज़रूरी है कि वो भी अपनी क्रियाएं या ट्रांसफॉर्मेशन कंप्लीट करे, अपने अंदर की अवेकनिंग करे और हीलिंग करे। अगर वो हील नहीं हो पाते तो रिलेशनशिप को एक बाउंड क्रिएट नहीं कर पाता है। तो सेम मैटर मुझे आप लोगों की रिलेशनशिप में दिख रहा है कि आप अपनी तरफ से हीलिंग सब कर रहे हो, स्ट्रेंथ गेन कर रहे हो, अपनी तरफ से सब चीज़ें हासिल कर रहे हो, अपने आप को बदलने का ज़िद आपके अंदर मुझे आता हुआ दिख रहा है। इवन मैं कह सकती हूँ शेर छोड़ो, सांड के मुंह में भी हाथ डालने के लिए उसको भी लाल झंडा दिखाने में भी आप देर नहीं करोगे। आप एक ऐसी पर्सनैलिटी बनोगे और ये आपको यूनिवर्स करवाएगा। यूनिवर्स चाहता है कि आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी होने से पहले आपको बदलना होगा, आपको ट्रांसफॉर्म होना पड़ेगा और फाइनली वो ट्रांसफॉर्मेशन के बाद आपको वो विक्ट्री हासिल होगी जो आपको उस स्टेज पर ले जाएगी जहाँ पर आपकी सारी इच्छाएं पूरी होगी। ये इच्छाओं को पूरा करने के लिए यूनिवर्स आपके साथ बहुत सारे खेल खेलेगा और फाइनली आप दोनों एक होंगे ज़रूर, वो स्ट्रांगली मुझे दिखाई दे रहा है। सो अगर आप लोगों का क्वेश्चन है कि क्या आप लोग एक होंगे, जिस दिन आप गिर के दोबारा उठेंगे और दोबारा एक शेरनी या शेर वाली एनर्जी में आएंगे जहाँ पर आप बोलेंगे ठीक है भाई ब्रिंग it on, अब चैलेंजेस को फेस किया जाएगा। अब मेरे ज़िंदगी में किसी को भी मैं हक नहीं देता या देती कि कोई मुझे आके हर्ट करे, वो शायद मेरा पर्सन क्यों ना हो, मेरी पर्सन ही क्यों ना हो, या लड़का लड़की जो भी मेरे पार्टनर क्यों ना हो, मैं अपने आप को प्रायोरिटी देता हूँ। मुझे अपने आप से बहुत ज़्यादा प्यार है, मैं अपने आप को पहले देखूंगा और बाद में ही दूसरों को रखूंगा। तब उस दिन आपकी ज़िंदगी के मैनिफेस्टेशन वर्क करेंगे और आपको वो हासिल होगा जो आप लोग सोच भी नहीं सकते। यूनिवर्स मुझे पता है इनके चैलेंजेस क्या हैं इस रिलेशनशिप में, मेरे व्यूवर्स के चैलेंजेस क्या हैं। रीबर्थ, देखो ये रीबर्थ आपका एक नया जन्म होगा। इस रिलेशनशिप में आप एक न्यू पर्सनालिटी बनेंगे। आप आज जो है आज नहीं, आज वाले पर्सनालिटी नहीं रहेंगे। आप एक ऐसे इंसान बनेंगे जो बहुत ही डिफरेंट है। आज की डेट में आप जो पर्सन हो आप बिल्कुल भी वैसे नहीं। आज आप बोलते हैं ना कि बहुत ज़्यादा इमोशनल लेवल पे सोचते हो। आने वाले टाइम में आप बहुत सारी चीज़ों को दिमाग से सोचोगे और उसके बाद दिल का इस्तेमाल करोगे। आपकी ज़िंदगी में प्रायोरिटीज़ बदल जाएंगी। आप अपनी ज़िंदगी में आज की डेट में सिर्फ प्यार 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 के लिए भाग रहे हो और कल तक आपके लिए ऐसा हो जाएगा आने वाले समय में कि आप अपने आप के लिए ही सोचेंगे कि मुझे क्या चाहिए, मुझे क्या अच्छा लगता है, मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है। आप अपने आप को बहुत ज़्यादा फोकस रखोगे, अपने आप को टॉप पे रखोगे। यहाँ पर आप देख सकते हो रीबर्थ हो रहा है, शहनाई बज रही है, देखो यहाँ पर शहनाई बज रही है, रीबर्थ जजमेंट का कार्ड है, ये अवेकनिंग है, ये आपको नींद से जगा रहा है, ये आपको एक नया पर्सन बना रहा है, ये आपका चैलेंज होगा कि आपको नया पर्सन बनना है। काफ़ी लोग नया पर्सन बनने से पहले ही गिव अप करेंगे और बोलेंगे कि नहीं यार मुझसे तो नहीं हो सकता, मैं नहीं कर सकता या मैं खुद को नहीं बदल सकती। बट कहीं ना कहीं at the end by hook by crook आपको तब तक, जब तक आप बदलेंगे नहीं तब तक आपको बार बार वही लेसन्स रिसीव होंगे, बार बार वही चीज़ें आपके साथ घटित होंगी, एक ही चीज़ बार बार रिपीट पैटर्न में चलती रहेगी, आएंगे जाएंगे आएंगे जाएंगे और आपको लगेगा कि कोई स्टेबिलिटी मिल ही नहीं रही है। सो इसीलिए अब आपको एक न्यू पर्सन बनना होगा ताकि आपकी सारी इच्छाएं पूरी हो सके। उम्मीद करती हूँ कि किसी तरीके से मैं आप लोगों को कुछ समझा पाई कि आप लोगों की जर्नी में आप लोग कहाँ अटकते हो, क्या करते हो और क्यों करते हो, कहाँ आपसे गलतियाँ हो जाती हैं। साईं बाबा मुझे अब एडवाइस दे मेरे व्यूवर्स के लिए। सॉरी मुझे थोड़ा सा अभी भी ज़ुकाम है। <laughs> पवित्र पुस्तक पढ़िए और ये जीवन उद्देश्य, अपने लाइफ पर्पस और लाइफ पाथ पे फोकस करो। हम अपने जीवन में ना किसी भी कारणवश से ही आते हैं। आप लोगों को लगता है कि हम यूं ही आ गए, पैदा हो गए, बस हमें अपना काम करना है, बिजनेस करना है, घर बनाना है, प्रॉपर्टी बनाना है, ये हमारी ज़िंदगी है। नहीं, हमारा जीवन उद्देश्य क्या होता है वो इंपॉर्टेंट होता है। हमें अपना लाइफ पर्पस पता होना चाहिए। जिस लाइफ पर्पस के लिए हम आए हैं, जब हम उस चीज़ को फॉलो करते हैं जिसलिए हमें ईश्वर ने भेजा है, हम जब उस बोलते हैं ना उस फॉर्म पर चलते हैं, उस पथ पर चलते हैं, तब ही हमारे जीवन की सारी इच्छाएं पूरी होती हैं। लेकिन जीवन उद्देश्य पाने से पहले हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखना कि जीवन उद्देश्य सिर्फ तब पूरा होता है जब हमारे अंदर की कोई इच्छा, लालच, लोभ हमें कंट्रोल नहीं करता। जब जब आप कंट्रोल में रहोगे और जीवन उद्देश्य सिर्फ इसलिए पूरा करोगे कि ताकि आपकी बाकी की इच्छाएं पूरी हो जाए, तो ये आपके लिए उल्टा परफॉर्मेंस देता है, ठीक है। सो पवित्र पुस्तक पढ़ो, जिसका मतलब आप जो है स्पिरिचुअल बुक्स पढ़ो। अब स्पिरिचुअल बुक्स के बारे में मैंने ऑलरेडी अपने लिंक्स में डाल दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चेक कर सकते हैं। मैंने इनर इंजीनियरिंग डाले हैं सदगुरु श्री सदगुरु जी के, मैंने अनंत योगी जो श्री अनंत योगी करके जो है उनके लिए भी मैंने बुक्स डाली हैं। बहुत सारे मैंने स्पिरिचुअल बुक्स डाले हैं जो आप पढ़ सकते हो और अपने आप को एक निखार कर एक न्यू पर्सनैलिटी बना सकते हो। मैं आपको साधु बनने के लिए नहीं कह रही, मैं सिर्फ आपको ये कह रही हूँ कि उससे आपको यूनिवर्स का ज्ञान मिलेगा और आपको समझ में आएगा कि आपके जीवन में आपको कौन से पथ पे होना चाहिए। इसके लिए मैंने बुक्स डाल दी है, लिंक आप लोग जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लेना, आप लोगों को मिल जाएगी बहुत आसानी से, ठीक है। सो ये थी आप लोगों की रीडिंग। अगर आप लोगों को रीडिंग पसंद आई, मस्त वाला लाइक चिपका दो। दीदी ने आज मस्ती नहीं करी क्योंकि दीदी आज स्ट्रेट टू the point वाली रीडिंग कर रही थी।
सो बुरा ना मानो, नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग देखेंगे, ठीक है। सो आज अगर उसके अलावा आप लोगों को मैं ये भी बता दूं कि मेरी जो है पर्सनल रीडिंग फिलहाल मैंने बंद करके रखी है, बट इन फ्यूचर चालू होगी तो डीपी पे दिखेगा कि बुकिंग is open. तो जब बुकिंग हो जाए आप ओपन, तब आप बुकिंग भी बुक करवा सकते हैं, पर्सनल रीडिंग के लिए बाय कर सकते हैं। मैंने नंबर व्हाट्सअप का दे दिया, व्हाट्सअप करिए, कॉल ना करें। पर्सनल रीडिंग फ्री नहीं होती, चार्जेस लागू होते हैं। ब्रेसलेट वाले का और बाकी सारी चीज़ों का भी नंबर दे दिया है, लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप मुझे वहाँ फॉलो, शेयर, सब्सक्राइब करें और इस चैनल को भी ढेर सारा प्यार दे जैसे आप पहले से देते हुए आ रहे हो, ठीक है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर कहो I claim this energy and I challenge myself this time. You have to challenge yourself, यानी कि अपने आप को चैलेंज दो। हमारी ज़िंदगी का सबसे बड़ा चैलेंज हम खुद होते हैं, दूसरे नहीं। हम दूसरों को कंपटीशन समझते हैं अपना, एक्चुअली ये नहीं है, हमारा कंपटीशन हम खुद हैं, ठीक है। सो इस बात को जिस दिन समझ गए ना, ज़िंदगी में बहुत आगे जाओगे। ओके, सो ये थी आप लोगों की रीडिंग। अपना ध्यान रखना, मुस्कुराते रहना। Bye, take care, Om Sai Ram. सो अब आते हैं पाइल नंबर 2 की तरफ, जिन्होंने ये लेवेंडर कलर का क्रिस्टल चुना है। बहुत ही क्यूट सा, बहुत ही ब्यूटीफुल सा लेवेंडर कलर का ये पिरामिड क्रिस्टल है, मुझे बहुत पसंद आता है ये। सो इसमें बहुत ज़्यादा फूलों की पंखुड़ियाँ भी है, जैसे कि मैंने बताया, बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो चलो आज इसकी रीडिंग शुरू करेंगे पाइल नंबर 2 वालों की, ठीक है। यूनिवर्स मुझे बताएं, मेरे जो व्यूवर्स हैं जिन्होंने पाइल नंबर 2 चुना है, ये लेवेंडर कलर का क्रिस्टल, इनके और इनके पार्टनर के बीच में क्या ये दोनों एक हो जाएंगे? इनकी पूरी कहानी, इनकी ज़िंदगी के अध्याय, इनके रिलेशनशिप की पूरी स्टोरी और इनका एहसास, इनके वाइब्रेशंस मुझे सब बताएं। The magician, the hangman, okay, ये तो भाई एक्सपेक्टेड ही रहता है। Six of wands, wow, okay, princess of swords, वो रिवर्सल है। प्रिंसेस ऑफ कप्स रिवर्सल है। Ten of cups, okay, upright. Ace of pentacles upright. Two of swords upright. Temperance, the sun, bottom of the deck, Prince of Swords. Oh my God, भाई साहब नसीब लेकर पैदा हुए हो। <laughs> सो काफ़ी हद तक मुझे दिखाई दे रहा है कि आप लोग जिनसे डील कर रहे हैं वो काफ़ी स्ट्रांगली लियो, एरीज, सैजिटेरियस हो सकते हैं जिनसे आप डील कर रहे हो। और काफ़ी हद तक मुझे कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस की एनर्जी दिख रही है। कुछ लोगों के लिए लिब्रा की एनर्जी भी बहुत स्ट्रांगली दिख रही है, लिब्रा और टॉरस की एनर्जी। तो टॉरस, कैंसर, ये सॉरी टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी हो सकता है। कुछ लोगों की मकर की एनर्जी दिख रहा है, ठीक है। सो इनमें से कोई साइन आपकी और आपके पर्सन की हो ही सकती है, ठीक है। सो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि प्रेजेंट सिचुएशन में आपके पर्सन या पर्सन ही जो है एक पेड़ पर लटक गए, जिसका मतलब ये पर्सन जो है आपसे बात नहीं कर रहे या किसी चीज़ को लेकर बहुत कोल्ड बिहेव कर रहे हैं। आप इनसे किसी भी तरीके के सवाल का जवाब मांग रहे हैं तो ये आपको देने से इनकार करते हुए दिख रहे हैं। ये आपको रिस्पॉन्स नहीं दे रहे और आपके साथ बहुत ही इस तरीके का बिहेवियर दिखा रहे हैं जैसे कि ये बहुत ज़्यादा मजबूर है, लाचार है, चाहकर भी आपको कुछ नहीं बोल सकते। इनके मन में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो ये करना चाहते हैं आपके लिए, जो नहीं कर सकते।
कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि ये हैंगमैन की पोजीशन बेसिकली तब होती है जब दो लोगों के बीच में जब पर्सन चुनाव नहीं कर पाता है या अपने मेंटल ट्रॉमा से बहुत ज़्यादा जूझता है, जब उसको लगता है कि मेरे मेंटल ट्रॉमा बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड हूँ, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ और इस वक्त सिर्फ और सिर्फ मेरा एकमात्र मोटिव है कि मुझे पीस ऑफ माइंड मिले, मुझे सिर्फ शांति मिले, मेरे दिमाग को जो है एकांत मिले और मुझे एक बोलते ना एक वो जोन मिले जहाँ पर मैं बस किसी के बारे में ना सोचूँ, सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचूँ, सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में, अपनी इच्छाओं के बारे में फोकस कर सकूँ। इस वक्त इनका मेंटल पीस कहीं ना कहीं बिगड़ा हुआ है, जिसके कारण प्रेजेंट सिचुएशन में मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन या पर्सन ही जो है वो आपके साथ बहुत कोल्ड बिहेव कर रहे हैं, यानी कि बिल्कुल बात नहीं कर रहे या बात कर भी रहे तो इतना ऐसा कि लग रहा है क्यों ही बात कर रहे हैं, ऐसा में तो ना बात करो तो ज़्यादा बेहतर है, या ज़्यादा आपको अवॉइड या इग्नोर किया जाता है। ये रिलेशनशिप लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो सकता है या बहुत लंबे समय से आप लोगों की कम्युनिकेशन बंद है इसलिए हो सकता है मुझे लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप दिख रहा है। I can even see travelling, मुझे ट्रैवलिंग दिख रही है, हो सकता है आपके पर्सन या आप ट्रैवल कर रहे हैं। किसी तरीके की मुझे ऐसी एनर्जी दिख रही है जिसमें बच्चा या मैरिज भी इन्वॉल्व है, बेबी या मैरिज इन्वॉल्व है, या आपका बेबी होगा, इनका बेबी होगा, कुछ बेबी या मैरिज कहीं ना कहीं दिख रहा है मुझे। हो सकता है कि आपके पर्सन जो है मैरिड है या उनका बेबी अभी कंसीव हुआ, प्रेगनेंसी कहीं ना कहीं दिख रही है, I can see that. So कहीं ना कहीं ओवरऑल ये करंट की एनर्जी है और पास्ट में ऐसा दिख रहा है कि भाई साहब आप लोगों की तो हो गई, तेरे बल्ले बल्ले हो जाएगी, बल्ले बल्ले चल रही थी। यहाँ पर देखो मैजिशियन में आहा चिकनक चिकनक वाली <laughs> पोजीशन है। यूनिवर्स is saying कि अरे वाह तुम लोगों के तो मज़े चालू है, चलो थोड़े मज़े को पोपट कर दिया जाए, थोड़ा आप लोगों के मज़े छीन लिए जाए। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। इससे पहले आपकी ज़िंदगी ऐसी थी जैसे कि मानो दुनिया में हर एक इच्छा पूरी हो गई है, आपकी ज़िंदगी में आपके बल्ले बल्ले चल रहे हैं, आपके हर तरीके की ख्वाहिशें पूरी हो रही है। जैसा रिलेशनशिप, जैसा बॉन्ड आपने चाहा था, ठीक वैसा बॉन्ड और वैसा रिलेशनशिप आपको हासिल हुआ। हर तरीके से आपकी विक्ट्री थी, हर तरीके से आप इंजॉय कर रहे थे, हैप्पी थे, अपनी तरफ से अपना बेस्ट दे रहे थे, अपनी तरफ से अपना बेस्ट लाइक इंजॉय रिसीव भी कर रहे थे। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि इससे पहले आपके जीवन में वो सभी चीज़ें घटित हो रही थी जैसा आप चाहते थे। ये आपकी पास्ट की बात कर रही हूँ मैं। पास्ट में ऐसा दिख रहा है कि जैसी चीज़ें आप चाहते थे वैसी चीज़ें आपके साथ घटित हो रही थी, बट प्रेजेंट सिचुएशन में आपके पर्सन ने, आपकी पर्सन ही ने आपका एकदम पोपट करके रखा दिया है। मतलब इनके ऊपर इतना भरोसा कर दिया आंख बंद करके कि इन्होंने अचानक से आपको जो है इतना कंफ्यूज कर दिया है कि आपको लग रहा है कि बाप रे किस पे भरोसा कर दिया और किसके साथ रिलेशन बना दिया, ये तो एकदम गुड़बक टाइप की पर्सनैलिटी है। क्योंकि ऐसा दिख रहा है जिस पर्सन की तरफ से कल तक इतनी ज़्यादा एक्टिविटी थी, कल तक जो पर्सन आपको इतना ज़्यादा प्यार, लवी डवी, बाबू बेबी सोना कर रहे थे, अचानक से वो कहाँ सो गए या कहाँ खो गए आपको खुद को समझ में नहीं आया। कहीं ना कहीं आने वाले समय में रिकंसिलेशन तो डेफिनेटली मुझे दिख रहा है, जहाँ पर आप मुझसे सवाल करेंगे कि क्या आप दोनों एक होंगे, डेफिनेटली होंगे, ना सिर्फ एक होंगे। वो जो एक सॉन्ग है ना, लाइक मैरिज भी मुझे दिख रही है, इवन ग्रोथ और मैरिज भी दिख रही है। और कहीं ना कहीं वो सॉन्ग है ना, कब से आए तेरे दुल्हे राजा, और लड़कों के लिए मेहंदी लगा के रखना, वो वाला कहीं ना कहीं मुझे पोजीशन दिख रहा है। तो don't worry, आपके जो गुड़बक या गुड़बकी जो भी हैं, वो एक नंबर के जो भी आपने जो है एक ऐसे इंसान को पसंद कर लिया है जो आपको कंफ्यूज कर रहे हैं, वो बहुत जल्द मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके सामने कोई ऐसा बॉन्ड या ऐसा ऑफर या ऐसी ग्रोथ आपके सामने ले आएंगे जो आपको बहुत ज़्यादा खुश कर सकती है। आपके पर्सन जो है इस वक्त अपने आप की ग्रोथ पे भी फोकस्ड है, अपने करियर पे, अपनी ज़िंदगी पे बहुत ज़्यादा फोकस्ड है। करंट सिचुएशन ऐसा दिखाई दे रहा है जैसे अपने जीवन में बहुत सारी चीज़ें एक साथ उठा रहे हैं और फोकस्ड कर रहे हैं। कहीं ना कहीं I can see marriage, मुझे स्टेबिलिटी और मैरिज भी ज़रूर दिख रही है आने वाले समय में, और ये आपके बिना सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। कहीं ना कहीं आपके बिना इनका दाना पानी नहीं कटने वाला मेरे दोस्त, ये बात को मान लो। जब तक आप नहीं मानोगे तब तक आपके जीवन में नेगेटिविटी बनी रहेगी। जिस दिन विश्वास हो गया उस दिन आपकी ज़िंदगी में बल्ले बल्ले फिर से शुरू हो जाएगी। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम यह है कि आप जो है ज़्यादा अकड़ू या घमंडी नहीं हो। मतलब कि आप दिक्कत है ना कि आपके पास जब जब भी आ जाते हैं आप बाहें खोलकर शाहरुख खान की तरह खड़े हो जाते हैं कि अरे अरे अरे, मतलब मैं तुम्हारे लिए भाई खड़ा हूँ या तुम्हारे लिए ही खड़ी हूँ, तुम्हारे ज़िंदगी में, मतलब मेरी ज़िंदगी में और कोई काम ही नहीं, मैं तो एक नंबर वेला हूँ या वेली हूँ, भाई तुम जब आओगे मैं तुम्हारा स्वागत फूलों से करने को तैयार हो जाता हूँ। तो ये जो आपका एटीट्यूड ना होने की प्रॉब्लम है, इसीलिए यूनिवर्स आपको सबक सिखा रहा है। यूनिवर्स कह रहा है कि कभी कभी थोड़ा सा टेढ़ा बनना भी ज़रूरी है। अब आपको क्या है ना, आपके पर्सन टेढ़े मिले हैं तो आपने क्या सोच लिया कि नहीं टेढ़ा है तो मुझे प्यार से हैंडल करना पड़ेगा। कभी कभी थोड़े टेढ़े के लिए थोड़ा सा अपने को भी टेढ़ा बन जाना पड़ता है। यूनिवर्स कह रहा है कि थोड़ा सा डिप्लोमेटिक बनो, थोड़ा सा मैनिपुलेटिव बनो, थोड़ा सा दिमाग से काम करो। यहाँ पर महाभारत भी जीतनी है ना मेरे दोस्त, तो थोड़ा सा दिमाग से भी प्ले करना होगा, ठीक है। तो शतरंज वगैरह जो है वो क्या बोलते हैं, वो बोलते हैं ना क्या खेल रहे थे जो नहीं ऐसे, मुझे तो नाम भी याद नहीं आ रहा है। देखो शतरंज ही था क्या था जो ऐसे नहीं लाइक ऐसे कंचे के जैसे फेंक रहे थे, डाइस डाइस फेंक रहे थे, I don't remember that name, पता नहीं क्यों जब चीज़ें याद होनी चाहिए वो नाम मुझे क्लिक नहीं होते। सो ऐसा कुछ खेल है जो कहीं ना कहीं जिसमें दिमाग की ज़रूरत है। यहाँ पर आपके रिलेशनशिप में ना चेस बोर्ड बैठा हुआ है जहाँ पे चेक और मेट करना ज़रूरी है, पर आपको चेस खेलना ही नहीं आता, आप दिमाग से काम कर ही नहीं रहे हो, आप तो दिल के भाई सौदागर हो, आप दिल को लेकर लाइक पगला ही जाओगे एकदम। बंदा या बंदी आ गए तो भाई आप तो सातवें आसमान में उड़ने लगो। तो यूनिवर्स चाहता है कि आप लोगों को सबक मिले, आप लोगों को अक्ल आए और आप लोग भी चेस खेलना सीख जाओ, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं कि कल ही चेस की क्लासेस लगा ली कि दीदी ने बोला है चेस सीखूंगी तो रिलेशनशिप मिल जाएगा, तो भाई इतना भी मतलब मत करना मुझ पर उपकार। चेस का मतलब आपको दिमाग से बहुत सारी चीज़ें करनी है, जो चीज़ें आप बहुत ज़्यादा इमोशनल लेवल पे कर रहे हो। दोनों चीज़ें यही आई है। यहाँ पर दिख रहा है कि इमोशंस बहुत ज़्यादा हैवी हो जाते हैं आपके कभी कभी, और कभी कभी आपके जो बोलते हैं ना एटीट्यूड में कमी आ जाती है। आप जो है हमेशा अपने आप को ना चुनकर इनको प्रेजेंट, हम बोलते हैं ना इनको ही जो है लल्लू पच्चू करते रहते हो, अरे मेरा बाबू, अरे मेरा सोना, इन्हीं के बारे में सोचते हो, इन्हीं के लिए ज़िंदगी जीते हो, जो कि गलत है। यूनिवर्स आपको तब तक गिराएगा जब तक आप जो है अपनी वर्थ को नहीं समझोगे। अपने वजूद को समझ जाओ जिस दिन उस दिन भाई क्या कहने, आपकी ज़िंदगी में आपको सब कुछ हासिल हो ही जाएगा। रिवर्सल का मतलब ये है कि खुद से छोड़कर बाकी दुनिया से प्यार करने निकलते हो, परिवार को जो है सेवा दोगे, दोस्तों को सेवा दोगे, भाई अपने पार्टनर को भी मेवा दे दोगे, बट जहाँ अपनी बात आई तो रूखी सूखी खा कर भाई गुजार लेंगे। तो ये जो आपका एटीट्यूड है ना, ईश्वर बदलना चाहता है। ईश्वर कह रहा है कि जब तक खुद से प्यार करना नहीं सीखोगे तब तक तुम्हें जो है डंडे पे डंडे पड़ते रहेंगे, तब तक तुम्हें अकल नहीं आएगी, तब तक तुम्हें ना मैं परेशान करता रहूँगा। तो आपको क्या लगा कि डंडे हमेशा आपके पार्टनर को पड़ेंगे? नहीं भाई साहब, आपको भी डंडे पड़ेंगे, क्योंकि अगर आप सुधरोगे नहीं, वो कहते हैं ना कि टेढ़ी तुम बने रहोगे तो बार बार यूनिवर्स आपको डंडे मारेगा और बोलेगा सुधरे नहीं, अब भी नहीं सुधरे, अभी भी वो आ रहा है तो पगला रहे हो, ठीक है अब तुम्हें सीधा करता हूँ। तो यूनिवर्स चाहता है कि आप अपने आप पे फोकस रहो। अब इसका मतलब ये नहीं कि आपके पर्सन जब आपके पास आ जाए या पर्सन ही आपके पास आ जाए तो आप खुद को कंट्रोल कर रहे हो कि नहीं नहीं आपको खुश नहीं होना है, खुश नहीं होना है, नहीं। इसका मतलब सिर्फ ये है कि आपकी ज़िंदगी में आपकी अपनी प्रायोरिटीज़ भी होनी चाहिए, आपका अपना कोई गोल होना चाहिए, आपका अपना कोई वजूद होना चाहिए। ज़िंदगी में इन्हीं को लेकर पगलाए फिर रहे हो, ये बात सही नहीं है। ग्रोथ मिलेगी, स्टेबिलिटी मिलेगी, लेकिन जिस हाथ से आएगा उस हाथ से चला जाएगा अगर आप सबक नहीं सीखे तो। अपनी सबक को सीखना शुरू कर दो। यूनिवर्स कह रहा है कि आप डिज़र्व करते हो कंप्लीशन। आपने बहुत सारी चीज़ें फेस की है, अपनी ज़िंदगी की स्ट्रगल फेस किया, आपने ज़िंदगी में ऐसी ऐसी चीज़ें फेस की है जो शायद किसी और ने फेस की हो। तकलीफ़ों का सामना आपने डट कर किया है, बट जहाँ तकलीफ़ें दूसरों की ही वहाँ पर आपने उन दूसरे लोगों को उठाया है, मेहनत दी है, सपोर्ट दिया है, हेल्प किया है। लेकिन जहाँ आपकी बारी आती है, आप गिरते हो तो आपके आसपास जो है लोग होते ज़रूर हैं, लेकिन संभालने वाला कोई नहीं होता। कोई संभाल कर या उठाकर ये नहीं कहता कि मेरे दोस्त मैं हूँ ना, मैं संभाल लूँगा। तो ये क्यों हो रहा है आपके ज़िंदगी में? क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा आप लवी डवी गुड्डी गुड्डी हो गए हो, बहुत क्यूट क्यूट हो गए हो, आपको तो सब जगह अच्छा रहना है ना। यूनिवर्स कह रहा है गुड़बक सीधे सुधर जाओ, ठीक है। सो कहीं ना कहीं यूनिवर्स आपको बहुत सारी चीज़ों का ज्ञान देने की कोशिश कर रहा है। रिकन्सिलेशन होगा, आपका रिलेशनशिप आपके लिए ही बना है। सोलमेट एनर्जी मुझे स्ट्रांगली दिख रही है, सोलमेट है, पास्ट लाइफ कनेक्शन है, डेफिनेटली आपकी रिकन्सिलेशन एक्सपेक्टेड है। आपको जीवन में एक हैप्पी फैमिली मिलेगी जो आपके लिए बहुत सारी चीज़ों को पूरा करेगी। ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस और पॉजिटिविटी मिलेगी। एस ऑफ पेंटिकल नई शुरुआत और नई कहानी को लिखने के बारे में बताता है। ये कहता है कि एक ज़िंदगी की एक नए अध्याय को पूरा करेंगे आप, लेकिन उसके लिए आपको कुछ चीज़ों के लिए डिनायल भी लेना ज़रूरी आना चाहिए। हमेशा लोगों के लिए अवेलेबल रहना बंद करो, हमेशा लोगों के बोलते ना हिसाब से चलना बंद करो। जो चीज़ें खुद को अच्छी लगती है वो करने की कोशिश करो, जो चीज़ें अपने मन को भाती हैं वो इंपॉर्टेंट है। सेल्फ लव कहते हैं इसी को। सेल्फ लव नहीं सीखे, इनर वर्क नहीं सीखे तो बंधु क्या ही सीखे। कुछ लोगों को अगर इनर वर्क करना नहीं आता है तो वो लोगों को बुक्स पढ़नी चाहिए। इनर इंजीनियरिंग की बुक पढ़ो भाई, सदगुरु एक इनर इंजीनियरिंग की बुक भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर की है, आप लोग उस लिंक पे क्लिक करके बाकायदा वो बुक भी बाय कर सकते हो अगर आप लोगों को चाहिए। इनर वर्क करना नहीं आता तो उसके लिए भी वो बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगा। काफ़ी हद तक इनर वर्क रिक्वायर्ड है, सेल्फ लव रिक्वायर्ड है। अपने आप से छोड़कर अगर दुनिया से, जग से प्रेम करने निकलोगे तो ठोकर तो खाओगे ही।
तो यूनिवर्स कहता है कि हेल्पफुल रहो, मदद करो लोगों की, सबका अच्छा सोचो, लेकिन सबसे पहले किसका अच्छा सोचो? हाँ, अपना अच्छा सोचो। सो यूनिवर्स कहीं ना कहीं आपकी मदद करना चाहता है, आपकी लाइफ में एक बैलेंस ज़रूर लाता हुआ दिख रहा है। इवन प्रेगनेंसी दिख रही है, अगर प्रेगनेंसी का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है आप दोनों के जीवन में तो प्रेगनेंसी ज़रूर कंसीव होगी और दोनों के बीच में फीके होठ तेरे प्यासा दिल मेरा, वो कहीं ना कहीं वाली एनर्जी दिख रही है, जिसमें इमरान हाशमी और मलिका शेरावत थी क्या अरोरा खान थी, नहीं शेरावत थी ना, राइट, शेरावत थी। तो वो वाला माहौल बन सकता है, आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा ग्रोथ, स्टेबिलिटी आ सकती है। अगर आपके पर्सन या पर्सनी कोई भी तरीके का स्टैंड या एक्शन नहीं ले रहे तो भी रेडी, वो एक्शन लेने को तैयार होंगे, एक टांग पर होंगे, बट कहीं ना कहीं आपको भी उनके लिए पहले खुद को बदलना होगा। खुद को बदलना नहीं है, बस बैठ के उनको बदलते रहो, बोलो वो बदल जाएं, जस्टिस करें, ये नहीं होगा। आपको भी थोड़ा सा सुधरना होगा। यूनिवर्स कह रहा है खुद में फुल फील, मतलब बोलते हैं ना फुल रहना, हैप्पी रहना, पॉजिटिव रहना सीखो। हैप्पीनेस ये नहीं होती कि वो आएंगे तब भी हंसूंगी, तभी चेहरे पे मुस्कुराहट आएगी, नहीं। हैप्पीनेस वो होता है जो हमारे मन से निकलता है, जिसमें किसी के होने ना होने से हमें फ़र्क नहीं पड़ता। कोई है मेरे साथ नहीं है वो इंपॉर्टेंट नहीं होता है। आप फील होता है जब आपके पर्सन या पर्सन ही आपके आसपास होते हैं तो यूनिवर्स बोलते हैं ये नहीं चाल बे, ऐसा तो बिल्कुल नहीं चलेगा। आपके यूनिवर्स आपको आप किस तरीके का लेसन समझाना चाहते हैं और आपकी तरफ से रिकन्सिलेशन होगा ज़रूर, ग्रोथ भी मिलेगी, इवन मैरिज भी दिख रही है। और काफ़ी हद तक कुछ लोगों की पता नहीं क्यों मुझे सेकंड मैरिज, क्योंकि दो राजा दो क्वींस दिख रही है तो पॉसिबिलिटीज़ है दो मैरिज हो जाए। कहीं ना कहीं मुझे आप लोगों की ज़िंदगी में एक बेहतर कल की शुरुआत दिख रही है। आपके पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा एक्टिव और बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे स्टैंड लेते हुए ज़रूर दिख रहे हैं। तो अगर आपको ये लगता है कि आपके पर्सन जो है आपके लिए कुछ नहीं करना चाहते, वो सिर्फ और सिर्फ बैठ के पॉपकॉर्न खा रहे हैं और पिक्चर का मज़ा ले रहे हैं, तो ऐसा नहीं होगा मेरे दोस्त। वो भी अपनी तरफ से अपना बेस्ट करेंगे अगर आपने अपने चैलेंजेस का सामना किया तो। यूनिवर्स मुझे बताएं इनकी ज़िंदगी के ऑब्स्टेकल और चैलेंजेस क्या हैं। पाइल नंबर 2 वालों के लिए बताएं ऑब्स्टेकल और चैलेंजेस क्या हैं। हे भगवान, अपने अंदर के राक्षस को भाई आपने इस तरह जो बोलते हैं ना, थर्ड पार्टी आपकी ज़िंदगी में सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है, आपकी ज़िंदगी का बड़ा चैलेंज थर्ड पार्टी है। अब थर्ड पार्टी हो सकता है बहुत मैनिपुलेटिव है और आप बिल्कुल भी मैनिपुलेटिव नहीं हो, उनको अच्छे से नचाना आता है और आपको जो है नचाना आता नहीं, उल्टा आप नाचते रहते हो अपने पर्सन या पर्सन ही के धुन में। तो या तो आप जो है थोड़ा सा मैनिपुलेटिव और प्रैक्टिकल हो जाओ, या तो आपको ज़रूरत है अपने अंदर की एडिक्शन को तोड़ने की। किस तरीके का एडिक्शन दीदी, किस तरीके का? तो मैं दीदी बताएगी अभी। एडिक्शन यानी कि कोई ऐसी चीज़ जिसकी आपको आदत लग गई। आदत लग गई मतलब हर दिन आपके पार्टनर से 50 बार मैसेजेस पे बात करने की आदत। अब वो जैसे ही चला गया तो आपको लग रहा है भाई जग सुना सुना लागे वाली सिचुएशन में चले गए हो। तो ये आदत को छोड़ो, इस आदत को जन्म जन्मांतर तक मत लेकर चलो कि अरे ये ज़िंदगी भर ऐसे ही चलेगा। नहीं, एक दिन सब कुछ बदलना है, परिवर्तन ही संसार का नियम है। तो अपने अंदर की आदत को बदलो, अपने एडिक्शन को अपनी ज़िंदगी मत बनाओ। आपके पर्सन को लेकर आप इतने ज़्यादा डिपेंडेंट हो गए हो कि अपने जीवन पे आपका कोई वजूद है ही नहीं।
तो अपना डिपेंडेंट उनके ऊपर होना बंद करो। अपने जीवन पे अपने आप को ऐसे बनाओ कि ठीक है मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, तुम आओ नहीं आओ मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मैं अपने आप में ही फुल हूँ, ठीक है। ऐसी पर्सनैलिटी बनो। ये एक चेन की बात करता है, एक एडिक्शन की बात करता है। आप दोनों के बीच में एक चेन बंधी हुई है, दोनों के बीच में एक नॉट है, उस नॉट को आप जो है खींचे चले जा रहे हो, खींचे चले जा रहे हो, खींचे चले। अब इलास्टिक है लेकिन टूटेगा ज़रूर, ठीक है। तो don't do that. अभी इस चीज़ को अवॉइड करो और ज़बरदस्ती एक बोलते हैं ना, किसी चीज़ का एडिक्शन मत बनाओ, आदत मत बनाओ। आपके पर्सन, अब आपकी पर्सन या पर्सन ही जो है आपके आदत बन चुके हैं, इस आदत को छोड़ना पड़ेगा, अपने आप को बदलना पड़ेगा, अपनी हर रूटीन को, हर चीज़ों को बदलने की कोशिश करो। अपने जीवन में बैठे बैठे उम्मीद मत करो कि यूनिवर्स ही सब कुछ करेगा, कुछ तो आपको भी करना पड़ेगा, है ना। मेहनत करोगे तभी तो रिजल्ट मिलेगा। अब देख लेते हैं साईं बाबा की तरफ से आपके लिए मैसेज क्या है। साईं बाबा बोलो, साईं बाबा बोलो, साईं बाबा बोलो, साईं बाबा बोलो। ये लो, बोल दिया साईं बाबा ने। आपकी चिंताएं, डर, गुस्सा, दर्द, ईर्ष्या और आपकी बीमारियां मेरी धुनी में जला दो। प्रॉब्लम पता है क्या है? आपके अंदर का फियर, आपके अंदर का डर, आपके अंदर का गुस्सा, आपके अंदर की तकलीफ, आपके अंदर की जेलसी, ये आपकी ज़िंदगी की प्रॉब्लम है। मानोगे नहीं दीदी मैं तो जेलस नहीं हूँ। नहीं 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 भाई साहब हो, मानो, एग्री करो, दिल से एग्री करो कि हाँ दीदी थोड़ा सा, मतलब थोड़ी सी 2% जेलसी हो जाती है, इसमें क्या सबको होती है। सो ये जो है ना, ये चीज़ों से अपने ऊपर काबू पाना सीखो। अब इन चीज़ों पे कैसे काबू पाया जा सकता है भाई साहब, ये तो थोड़ा आर्ट है, आपको सीखना पड़ेगा। इसलिए मैंने क्या कहा, इनर इंजीनियरिंग की बुक पढ़ लो, थोड़ा सा समझ में आएगा कि कैसे आप इस आर्ट को अचीव कर सकते हो। चिंताएं, डर, गुस्सा, ये सब यूनिवर्स और साईं बाबा आपसे कह रहे हैं मेरी धुनी में जला दो। अब आपके पास कुछ भी नहीं है, बुक पढ़ने की भी हिम्मत नहीं है और आपको लगता है बुक कौन पढ़े, बहुत बोरिंग होता है, ये होता है, वो होता है। तो अब ऐसा करो कि ऐसे ही कोई कैंडल रख दो, कोई भी कैंडल, दिया रख दो और उसको कंटिन्यू फोकस करो और ऐसा इमेजिन करो कि आपने अपने दिल की सारी जो इच्छाएं, लालच, डर, किसी चीज़ का स्ट्रेस है, वो सब उसने उस धुनी में आपने जला दिए। अनाशक्ति, तो कहीं ना कहीं आपके लिए मैसेज आया है। अनाशक्ति का अर्थ ये कदापि नहीं कि आप लोगों से या परिस्थितियों से भागे, सिचुएशन से भागने की कोशिश कर रहे हो, राइट, शॉर्टकट ढूंढ रहे हो। नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे एफर्ट नहीं डालने रिलेशनशिप के लिए, मुझे क्यों बदलना है, ये तो मेरी आदत है, वैसी ही रहेगी। मैं ठीक 3 बजे खाना खाता हूँ, मैं ठीक 3 बजे ही खाना खाऊंगा, मेरे को ठीक 4 बजे इसको मैसेज करता हूँ तो मैं 4 बजे ही मैसेज कर रहा हूँ। तो यूनिवर्स कह रहा है ए भाई सिचुएशन से डील करना सीखो, हालात के हिसाब से परिवर्तन अपने अंदर लाना सीखो। केवल इसका ध्यान रहे कि आपको नियंत्रित ना कर पाए, ऐसा ध्यान रखो कि कोई भी सिचुएशन आपके ऊपर हावी ना हो सके, आपके इमोशंस पे हावी ना हो सके, आपके रिलेशनशिप पे हावी ना हो सके। चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए हमें सबसे पहले खुद को कंट्रोल में लाना सीखना होता है, ठीक है। हम अपने आप पे काबू पा सके, हम अपने जीवन में सब कुछ हासिल कर सकते हैं उसके बाद, ठीक है। सो अपने ऊपर जो है पहले अपने इमोशंस पे काम करना सीखो कि आप ज़्यादा स्ट्रेस ना ले सको, एंजाइटी ना ले सको, अपने आप को हंसता हुआ पॉजिटिव पर्सनालिटी बना सको, ऐसी चीज़ों को करने की कोशिश करो, ठीक है। सो पाइल नंबर 2 वालों, ये थी आप लोगों की रीडिंग। रीडिंग पसंद आई मस्त वाला लाइक चिपकाओ और सब्सक्राइब क्यों नहीं कर रहे हो, जल्दी से सब्सक्राइब करो जिन्होंने कर लिया, thank you so much. और यस, मेरे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्सेस में मैंने सारे लिंक्स डाल दिए हैं, आप मुझे वहाँ पे वो लिंक पे फॉलो शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं, या बॉक्स क्रिस्टल tarot डेक्स जो भी आपको चाहिए वो सारी चीज़ें लिंक डाल दी हैं, वहाँ पे बाय कर सकते हो, ठीक है। इंजॉय करो लाइफ को, अपने ज़िंदगी में मज़े करना सीखो। और ये पर्सनल रीडिंग चाहिए तो देख लेना कि पहले मैंने बुकिंग चालू रखी कि नहीं। बुकिंग कुछ दिन तक मेरी तरफ से बंद रहेगी, जैसे ही बुकिंग शुरू होगी मेरे डीपी पे दिखेगा कि बुकिंग चालू हो चुकी है। आप चाहे तो तब बुकिंग बंद जो है शुरू करवा सकते हो, सॉरी बुकिंग करवा सकते हैं बुक पर्सनल रीडिंग के लिए। पर्सनल रीडिंग के लिए व्हाट्सअप करना होता है, कॉल नहीं करना होता है मेरे दोस्त। और पर्सनल रीडिंग फ्री नहीं होती, चार्जेबल होती है, ठीक है। ब्रेसलेट वाले भैया का नंबर चाहिए जो कि मैंने अभी पहना नहीं है, तो उनका नंबर भी मैंने डाल दिया, आप उन्हें कॉन्टैक्ट कर लेना, ठीक है। मेरा वाला गुम हो गया, बताया था ना, कितनी बार बताऊँ, ठीक है। सो अपना ध्यान रखना, मुस्कुराते रहना। Bye, take care, Om Sai Ram.